टीम इंडिया के पुर्वा ओलराउंडर यूराज सिंग के पीता वा पुर्वा क्रिकेटर योगराज सिंग एमेस धोनी पर निशाना साधते हुए कोई कसर नहीं छोड़ते हैं योगराज सिंग ने धोनी को हमेसा ही अपने निशाने पर रखा है अब एक बार फिर से उन्होंने कहा है कि सौरफ गांगुली ने जितना यूवा खिलाडियों को सपोर्ट किया है साय धोनी ने अपने वक्त में यूवा खिलाडियों को उतना समर्थन नहीं किया यही नहीं उन्हों ने ये भी कहा कि टीम का कपतान तो यूराज सिंग बनने वाले थे लेकिन धोनी किस्मत से कपतान बने धोनी को साल 2007 में टीम इन्डिया की कपतानी तब दी गई जब इस टीम ने वन दे विश्वकप में काफी खραाब प्रदर्शन किया था हलाकि धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया को कई बड़ी-बड़ी काम्याबिया मिली हैं लेकिन योगराज सिंग ने धोनी पर टिपड़ी करना नहीं छोड़ा है उन्होंने एक इंटर्विव के दोरान बातचीत में कहा है कि मैंने एक वीडियो देखा जिसमें यूराज शिंग गौतम गंभीर वा विरेंदर शेहवाक थे इसमें हर कोई प्रतेच्छे या फिर और प्रतेच्छे तरीके से धोनी पर टिपड़ी कर रहे हैं सब कोई गांगुली के बारे में इतनी बाते क्यों करते हैं जब उन्होंने टीम को बनाना सुरू किया था तब टीम की रैंकिंग साथ नंबर थी उन्होंने युवा खिलाडियों जैसे कि यूराच सिंग, मोहमत कैफ, जेहिर खान, हर्भजन सिंग और विरेंदर शेहवाग और गौतम गंभीर के साथ एक नई टीम बनाई थी यूराच सिंग ने कहा कि यूराच सिंग को टीम इंडिया का कप्तान बनाना था लेकिन ये धोनी की किस्मत थी कि वो एक तयार और बनी बनाई बेहतरीन टीम के कप्तान बने उन्होंने कहा यूराच सिंग टीम इंडिया के इस्टार धाकड की लाड़ी थे और 2007 T20 वर्ड कप में उन्होंने स्टूर्ट ब्राट की छे गेदो पर छे चक्के लगाये थे और प्लेयर आफ दा टूनामेंट भी बने उन्होंने ये भी कहा कि धोनी विराट और टीम इंडिया के सेलेक्टर्स ने मिलकर यूराच सिंग के साथ धोका किया योगराच सिंग ने BCCI से आगरह किया है कि धोनी, रोहित और विराट रिटायर हों तो उन्हें एक सांदार विदाई दे मैं बोर्ट से कहना चाहूंगा कि इन खिलाणियों ने भारतिये टीम के लिए जो योगदान दिया है उसे देखते हुए इनके लिए बेहतरीन विराई तो बनती है बेसक यूराच के साथ अन्याय हुआ